Hello friends, welcome back to my YouTube channel Go Agro. So friends, आज का हमारा लेक्चर है insect ecology and integrated pest management पर। ये bsc agriculture के थर्ड सेमेस्टर का सब्जेक्ट है। इससे पहले मैंने एंटोमोलॉजी के और भी लेक्चर्स लिए थे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा मैंने bsc agriculture थर्ड सेमेस्टर के और भी सब्जेक्ट्स के लेक्चर लिए थे, जैसे कि rainfed agriculture, plant pathology, agronomy पर, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Go Agro app को डाउनलोड करने का लिंक दिया हुआ है। Go Agro app पर आप bsc agriculture के सेमेस्टर वाइज नोट्स के पीडीएफ मिल जाएंगे। So download this app. Friends, video के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है। टेलीग्राम के थ्रू आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको वीडियो से रिलेटेड या फिर ऐप से रिलेटेड कोई भी डाउट है या फिर कुछ प्रॉब्लम है तो आप हमसे टेलीग्राम पर शेयर कर सकते हैं। So now let's start our lecture. आज का लेक्चर का टॉपिक है effect of biotic factor on insect ecology. So last lecture में हमने समझा था कि एबायोटिक फैक्टर्स INSECT ECOLOGY को कैसे अफेक्ट करते हैं, जिसमें हमने temperature, humidity, wind velocity, rainfall ये सभी पढ़े थे। इसके बाद आज के लेक्चर में हम समझेंगे कि कौन कौन से बायोटिक फैक्टर हैं जो INSECT ECOLOGY को अफेक्ट करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं, नेचर में प्रेजेंट सभी ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेट करते हैं। इंसेक्ट में जो मेन प्रोसेसेस होते हैं, जैसे कि ग्रोथ, न्यूट्रिशन एंड रिप्रोडक्शन के लिए वो दूसरे इंडिविजुअल पर डिपेंडेंट होते हैं। इस इंटरेक्शन के बेसिस पर हम इंसेक्ट को दो क्लासेस में डिवाइड कर देते हैं। फर्स्ट है इंट्रास्पेसिफिक स्पीशीज़ एंड सेकंड है इंटरस्पेसिफिक स्पीशीज़। इंट्रास्पेसिफिक स्पीशीज़ का मीनिंग होता है जो स्पीशीज़ अपने ही टाइप के स्पीशीज़ पर डिपेंडेंट होती है, मींस उनका रिलेशन अपनी ही टाइप के स्पीशीज़ से होता है, उन्हें हम इंट्रास्पेसिफिक स्पीशीज़ बोलते हैं। इंट्रा यहाँ पर INTRA आता है, इसीलिए यहाँ पे सेम इंडिविजुअल के बीच में रिलेशन होता है। और इंटरस्पेसिफिक स्पीशीज़ में दो डिफरेंट टाइप के स्पीशीज़ के बीच में इंटरेक्शन होता है, इसीलिए उसको इंटरस्पेसिफिक स्पीशीज़ बोलते हैं।
इसके बाद अब हम समझते हैं कि कौन कौन से बायोटिक फैक्टर INSECT ECOLOGY को अफेक्ट करते हैं। फर्स्ट है interspecific biotic factors. Interspecific biotic factors ये ऐसे टाइप के फैक्टर्स हैं जिसमें इंसेक्ट्स अपनी ही टाइप की स्पीशीज़ से तो नहीं, लेकिन कुछ दूसरे एनिमीज़, फूड या फिर कंपटीशन की वजह से अफेक्ट होते हैं। इसमें फर्स्ट है Natural enemies, सेकंड है फूड एंड थर्ड है कंपटीशन। कंपटीशन दो टाइप से होता है, इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन और इंट्रास्पेसिफिक कंपटीशन। इसके बाद सेकंड है interspecific biotic factor. Interspecific biotic factor में आता है colonization, aggregation and cannibalism. So अब हम इन फैक्टर्स को डिटेल में समझते हैं। फर्स्ट है interspecific biotic factors. Interspecific biotic factors का मीनिंग होता है कि यहाँ पर इंसेक्ट्स अपने जैसे सेम स्पीशीज़ से इंटरेक्ट नहीं करते, बल्कि कुछ और ऑर्गेनिज्म, एनिमीज और फूड से इंटर रिलेटेड होते हैं। यहाँ पे फर्स्ट है Natural enemies. सभी इंसेक्ट्स के अपने दुश्मन तो होते ही हैं। जैसे जैसे इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन बढ़ती है वैसे ही नेचुरल एनिमीज़ का रेट भी बढ़ता रहता है, क्योंकि उनको ज़्यादा फूड सप्लाई होता रहता है, इसीलिए उनकी पॉपुलेशन भी इंक्रीज़ होती रहती है। मींस इंसेक्ट और उनके एनिमीज़ के बीच में एक रिलेशन होता है। जैसे जैसे इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन बढ़ेगी तो उनके जो एनिमीज़ होते हैं उन्हें भी फूड ज़्यादा मिलेगा, और जैसे एनिमीज़ होस्ट को कंज्यूम करेंगे तो वैसे ही इनके बीच में एक बैलेंस चलता रहता है। अब है नेचुरल एनिमीज़ के टाइप्स। नेचुरल एनिमीज़ बहुत से टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है प्रीडेटर्स। प्रीडेटर्स को हम शिकारी बोलते हैं। प्रीडेटर्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपने से छोटे कमज़ोर ऑर्गेनिजम्स को शिकार करते हैं और एक बार में उन्हें मारकर उन्हें अपना खाना बना देते हैं। और जिस ऑर्गेनिज्म का शिकार हुआ जाता है उसे हम प्रे बोलते हैं। इसे हम ऐसा बोल सकते हैं कि प्रीडेटर प्रे को कंज्यूम करता है। और यहाँ पर इनके एग्जाम्पल्स दिए हैं। एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि INSECT ECOLOGY में आपको पैरासाइट्स, Parasitoids, predators, इन सभी इंसेक्ट्स के एग्जाम्पल लर्न होने चाहिए। यहाँ पे प्रीडेटर्स के एग्जाम्पल है एफिड्स एंड लीफ हॉपर, और यहाँ पे क्राइसोपर्ला स्पीशीज़ में है एफिड्स और सकिंग इंसेक्ट्स। सकिंग इंसेक्ट्स में आते हैं ग्रीन लेसविंग, होवरफ्लाइज।
सो प्रीडेटर के बाद सेकेंड टाइप का एनिमी है इंसेक्ट पैरासिटॉइड्स। पैरासिटॉइड्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो इमेच्योर स्टेज में तो पैरासाइटिक होते हैं, मींस वो अपना न्यूट्रिशन के लिए होस्ट पर डिपेंडेंट होते हैं, लेकिन डेवलपमेंट के बाद वो एक फ्री एडल्ट जैसे रहने लग जाते हैं, वो अपने होस्ट को मार देते हैं। सो इसे हम पैरासिटॉइड्स बोलते हैं। और इसे हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि पैरासिटॉइड्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपनी लार्वल स्टेज में तो पैरासाइट होते हैं, मींस न्यूट्रिशन के लिए वो होस्ट पर डिपेंडेंट होते हैं, उसकी बॉडी से फूड को कंज्यूम करते हैं, लेकिन एडल्ट एज में वो होस्ट को मारकर एज फ्री लिविंग रहने लग जाते हैं। और पैरासिटॉइड्स का एग्जाम्पल है ट्राइकोग्रामा स्पीशीज़, इसमें आते हैं cotton bollworm and sugar borer. इसके अलावा Epiricania, sugarcane pyrilla, Epenteles, Lepidopterans larvae, ये सभी एग्जाम्पल है पैरासिटॉइड्स के। इसके बाद कुछ अदर एनिमीज होते हैं। पैरासिटॉइड्स और प्रीडेटर्स के अलावा कुछ और ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं जो इंसेक्ट्स के लिए एनिमीज होते हैं, जैसे कि frog, toads, reptiles, birds and bears. और इसमें कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी आते हैं जैसे कि बैक्टीरिया बैसिलस थुरिजिनेसिस और सूडोमोनास। और फंजाई की अगर बात करें तो फंजाई में आते हैं Verticillium, Metarhizium. Next viruses में आते हैं हैम्पी और SINPV। फिर आते हैं नेमाटोड्स। तो ये सभी भी INSECT ECOLOGY के लिए एनिमीज जैसे वर्क करते हैं। सो अब Natural enemies के बाद सेकंड इंटरस्पेसिफिक बायोटिक फैक्टर है फूड। सभी इंसेक्ट्स की अपनी अपनी न्यूट्रिशनल डिमांड होती है जिसे लेकर वो अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करते हैं। इसीलिए होस्ट और फूड के बीच में एक हैप्पी एडजस्टमेंट होना चाहिए। यदि अचानक से किसी जगह पर इंसेक्ट की पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाएगी तो उस जगह पर कंपटीशन स्टार्ट हो जाएगा, और क्योंकि अगर इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन बढ़ गई तो उन्हें फूड और स्पेस के बीच में कंपटीशन हो जाएगा और उन्हें प्रॉपर फूड नहीं मिल पाएगा। इसीलिए फूड और इंसेक्ट्स के बीच में एक बैलेंस होना ज़रूरी है। न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट के बेसिस पर हम इंसेक्ट्स को 4 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं कि वो किस टाइप का फूड कंज्यूम करते हैं। फर्स्ट है ओमनीवोरस। ओमनीवोरस इंसेक्ट्स ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों को खाते हैं।
और इनका एग्जाम्पल्स है wasp and cockroach. Second type की कैटेगरी है कार्निवोर्स। कार्निवोर्स ऐसे टाइप के इंसेक्ट्स होते हैं जो ओनली एनिमल्स को ही कंज्यूम करते हैं और इसमें आते हैं पैरासाइट्स और प्रेडेटर्स। ये इंसेक्ट्स प्लांट्स को बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं करते और इसका एग्जाम्पल्स हैं ladybird beetle and mantids. Third category है हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो ओनली प्लांट्स पर ही फीड करते हैं और इसका एग्जाम्पल है क्रॉप पेस्ट। क्रॉप पे मिलने वाले जो पेस्ट होते हैं वो ओनली क्रॉप्स को ही कंज्यूम करते हैं, उन्हें हम हर्बीवोर्स बोलते हैं। फोर्थ कैटेगरी है स्केवेंजर्स। स्केवेंजर्स को हम सेप्रोफेगस भी बोलते हैं। ये इंसेक्ट्स डिकेइंग प्लांट्स और डेड ऑर्गेनिक मैटर को ही कंज्यूम करते हैं। इसका एग्जाम्पल है Drosophila flies, house flies, scarab flies. ये मोस्टली सॉइल में ही मिलते हैं। Now food के बाद थर्ड इंटरस्पेसिफिक बायोटिक फैक्टर है कंपटीशन। कंपटीशन एक टाइप का इंटरेक्शन है जिसमें दो या दो से ज़्यादा इंसेक्ट फूड, नेस्टिंग मीन्स घर, स्पेस जगह, मेट्स मीन्स पार्टनर या फिर कुछ दूसरे रिसोर्सेज के लिए एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, उसे हम कंपटीशन बोलते हैं। ऐसा बोला जाता है कि यूजुअली दो इंसेक्ट जिसकी सिमिलर रिक्वायरमेंट्स हैं, वो एक जैसी ज़रूरत है जिनकी, वो एक जगह पर नहीं रह सकते हैं, उनके बीच में कंपटीशन होना ज़रूरी है। और यदि वो एक जगह पर भी रहते हैं तो या तो वो अपनी फूड हैबिट को चेंज कर देते हैं या फिर वो अलग-अलग समय पर एक्टिव रहना स्टार्ट कर देते हैं, मीन्स उनके अंदर कुछ ट्रांसफॉर्मेशंस आ जाते हैं और इसे ही गॉस हाइपोथेसिस बोलते हैं या फिर इसे हम गॉस प्रिंसिपल्स भी बोल सकते हैं। Now competition भी टू टाइप्स के होते हैं, interspecific competition and interspecific competition. इसे हम ऐसे याद रख सकते हैं, इंट्रा के अंदर ए आता है, मीन्स यहाँ पर सेम स्पीशीज़ के बीच में इंटरेक्शन होता है और हम बोल सकते हैं कि सेम स्पीशीज़ के बीच में कंपटीशन होता है। और इंटर स्पेसिफिक में दो डिफरेंट टाइप की स्पीशीज़ के बीच में कंपटीशन होता है। सो इंट्रा स्पेसिफिक का मीनिंग यही होता है कि यहाँ पर सेम स्पीशीज़ के बीच में कंपटीशन होता है और इंटर स्पेसिफिक में दो अलग अलग स्पीशीज़ के बीच में कंपटीशन होता है। सो ये सभी थे interspecific Biotic Factors. इसके बाद अब हम इंट्रास्पेसिफिक Biotic Factors पढ़ेंगे। इंट्रास्पेसिफिक Biotic Factors ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिसमें इंसेक्ट्स अपनी ही जैसे स्पीशीज़ की वजह से अफेक्ट होते हैं और उनके बीच में कैसे रिलेशंस होते हैं, वो कैसे इंटरेक्ट करते हैं, वो सभी हम इसमें पढ़ेंगे। इंट्रास्पेसिफिक बायोटिक फैक्टर का फर्स्ट है Commensalism. Commensalism एक टाइप का रिलेशन है जिसमें एक इंसेक्ट दूसरे इंसेक्ट के ऊपर या उसकी बॉडी के अंदर रहता है और उससे न्यूट्रिशन लेता है, लेकिन उसमें वो इंसेक्ट को बिल्कुल भी हार्म नहीं करता। मीन्स यहाँ पर एक इंसेक्ट तो बेनिफिटेड होता है और दूसरा इंसेक्ट को न तो बेनिफिट होता है और न ही कोई हार्म होता है। इसके एग्जाम्पल्स हैं gall forming insect, Helicoverpa armigera. इसके बाद सेकंड रिलेशन है Colonization. Colonization का मीनिंग होता है कि इसमें इंसेक्ट्स अपनी ही टाइप की इंसेक्ट्स के साथ ग्रुप बना देते हैं ताकि वो दूसरे प्रेडेटर से बच सके, उन्हें बेटर प्रोटेक्शन मिल सके और कुछ एनवायरनमेंट में भी जैसे डिस्टर्बेंस होते हैं तो उसके साथ भी वो अच्छे से सामना कर सकें। इसके अलावा फूड के लिए भी वो कॉलोनी बनाते हैं ताकि सभी इंसेक्ट्स को प्रॉपर फूड मिल सके। सो Colonization का मतलब यही है कि इंसेक्ट्स एक ग्रुप बना लेते हैं जिसमें वो एक दूसरे को हेल्प करते हैं और कोई भी प्रेडेटर अगर उनको मारना चाहता है तो वो सब मिलके उसका सामना करते हैं। इसके बाद थर्ड है Aggregation. Aggregation में बहुत सारे इंसेक्ट्स मिलकर फूड या मेटिंग के लिए ग्रुप बना लेते हैं, तो ये भी एक टाइप का रिलेशन है। सो ये सभी थे Biotic Factors जो INSECT ECOLOGY को अफेक्ट करते हैं। सो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। एंड वीडियो देखने के बाद Go Agro app को डाउनलोड करना ना भूलें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Go Agro app को डाउनलोड करने का लिंक दिया हुआ है। So now thanks for watching and don't forget to like, subscribe and share.